तीसरा पॉइंट है, third point is mental space. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस टाइम आपको नेगेटिव चीज़ों से दूर रहना है, क्योंकि आपको कोई ना कोई ऐसा ख्याल आता रहेगा कि मेरा एग्जाम में नहीं होगा, मेरा तो सिलेबस भी कंप्लीट नहीं है, मैं तो चीज़ें भी भूल रहा हूँ या भूल रही हूँ। ये चीज़ आपके साथ होगी। इसलिए इसको हटाने के लिए आपके जो स्ट्रेंथ के एरियाज हैं आपको उनको पढ़ना है। उनको इसीलिए पढ़ना है क्योंकि जब आप एग्ज़ाम देंगे तो उसमें चॉइस आएगा क्वेश्चन का। कोई एरिया आपका नहीं कवर है तो आप उसको छोड़ सकते हैं। पर अगर आप यही सोचते रहेंगे कि ये चीज़ मेरा छूट गया, वो चीज़ छूट गया, पिछले दो सालों से टॉप रैंक वन और टू Ecoholics से है, मैं उनसे भी यही सेम सवाल पूछूंगा तो ये भी बोलेंगे एग्जाम के एक दिन पहले हमारा सिलेबस कंप्लीट नहीं था। तो एग्जाम का सिलेबस कभी कंप्लीट नहीं होता है, क्योंकि सिलेबस इज एवर लास्टिंग। अगर एग्जाम्पल के तौर पे आपको देता हूँ, एग्रीकल्चर सेक्टर से कोई क्वेश्चन आया है तो 2019 में उसका आंसर डिफरेंट रहा होगा, 2020 में डिफरेंट रहा होगा, 2021 में डिफरेंट रहा होगा, क्वेश्चन सेम ही होगा पर आंसर चेंज होता है हर साल के हिसाब से। तो ये डायनामिक एग्जाम है, आप स्टैटिक चीज़ें याद कर सकते हो, डायनामिक चीज़ें आपको एग्जामिनेशन सेंटर में ही ध्यान रखना है। तो ये बात का आप हमेशा ध्यान रखें कि mental space is very vital. Now mental space में एक बहुत चीज़ इंपॉर्टेंट है, वो है टाइम। जब एग्जामिनेशन सेंटर में आप लिखेंगे तो आप अपने टाइम को नंबर ऑफ पेजेस से डिवाइड कर लेना। जैसे फॉर एग्जांपल आपको पाँच नंबर में एक पेज मिलता है हंड्रेड वर्ड्स, उसके ऊपर वाला जो नंबर होता है दो पेजेस लिखने होते हैं, या मैक्सिमम आपको किसी भी आंसर के लिए तीन पेज लिखने होते हैं। आप टोटल कर लें आपको कितने पेजेस लिखने हैं, और 180 मिनट आपको मिलेंगे। 180 मिनट को आप डिवाइड कर लो नंबर ऑफ पेजेस से। अब आप ध्यान रखो कि आपको उतने मिनट में अगर आपने वो आंसर कंप्लीट कर लिया तो ठीक है, नहीं तो आपको वो आंसर छोड़ना ही है। किसी भी एक आंसर पे अपना ज़्यादा टाइम नहीं स्पेंड करना, नहीं तो पेपर इनकम्प्लीट रह जाएगा, और पेपर इनकम्प्लीट रह जाएगा तो ऑब्वियसली हम वैसे ही मार्क्स अटेम्प्ट नहीं किया तो मेरिट में आने का चांस ही खत्म है। तो मेंटल स्पेस में ये टाइम की कैलकुलेशन बहुत वाइटल है।